तमाम सबूतों को मद्देनजर रखते हुए ये अदालत इस नतीजे पर पहुँची है कि भारतीय दंड संहिता यानी Indian Penal Code की धारा 302 के तहत आपको आजीवन कारावास दिया जाता है। जी हाँ, ये वो चीज है जो हमने मूवीज में जरूर सुनी होगी, कहीं ना किसी किस, कहीं ना कहीं किसी सीरीज में जरूर सुना होगा, किसी ना किसी सीरियल में जरूर सुना होगा कि भारतीय दंड संहिता की धारा तमाम के तहत आपको जो है ये ये सजा दी जा रही है। But guys and girls, let me tell you कि आज के बाद जज साहब ऐसा नहीं कह पाएँगे। क्यों? क्योंकि अब जितने भी नए केसेस, जितने भी नए केसेस इंडिया में रजिस्टर होंगे वो सारे के सारे केसेस रजिस्टर होंगे under the new criminal laws जो कि अब हमारे देश में आ चुके हैं। जी हाँ, जैसा कि आपको पता है हमारे हिंदुस्तान में तीन जो हमारे मेजर लॉज थे वो था हमारा IPC यानी कि Indian Penal Code, सीआरपीसी जो कि बात करता है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की, और इसके साथ इंडियन एविडेंस एक्ट। इन तीनों ही कानूनों को अब हटा दिया गया है और इनकी जगह तीन नए कानून जो हैं वो आ चुके हैं जो कि 1 जुलाई से लागू हो जाएँगे। कौन कौन से? Sir and ma'am, BNS, BNSS और बीएसए, ये तीन कानून जो हैं वो अब हमारी आँखों के सामने आ चुके हैं, जिनको लॉयर्स पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं। बहुत सारे इस पे जो है अभी इंटरप्रिटेशंस आ रहे हैं। हाउएवर, आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव के लिए अभी इस वक्त क्या-क्या चीजें कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी को हम यहाँ पर एज एन ओवरव्यू डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी से ये रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने यहाँ दिए गए लाइक बटन पर क्लिक नहीं किया है जल्द से जल्द कर दीजिए, और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द सब्सक्राइब करिए ताकि जितने भी वीडियोस यहाँ पर आप सभी के लिए लाए जाते हैं वो आप सभी को मिल सकें। जी हाँ guys, hi, my name is Aditya Rai और मैं आ चुका हूँ आप सभी के लिए लेकर new criminal laws of our country. जी हाँ गाइस एंड गर्ल्स, जैसा कि सबसे पहला स्टेप है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, that these are the three criminal laws, that is BNSS, भारतीय साक्ष्य अधिनियम बीएसए एंड इसके अलावा बीएनएस। ये तीन जो कानून हैं वो हमारे देश में लागू हो चुके हैं और इन कानूनों ने किन किन चीजों को यहाँ पर रिप्लेस किया है, तो सर एंड मैम ये कानूनों ने रिप्लेस किया है Indian Penal Code को, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर यानी सीआरपीसी को और इंडियन एविडेंस एक्ट को। यहाँ आप देख सकते हैं ये तीन कानून जो हैं वो हम सभी के लिए आ चुके हैं।
आज आगे बढ़ने से पहले what I believe is कि सबसे पहले आपको पता होना चाहिए what is the difference between a substantive law and a criminal law. ठीक है, दो प्रकार के मेजर Criminal Laws होते हैं, एक सब्सटैंटिव लॉ, एक criminal law, sorry procedural law. पहले समझते हैं सब्सटैंटिव लॉ का मतलब। Sir and ma'am, substantive law basically वो कानून को कहा जाता है जो कि ये बताता है कि भाई थेफ्ट क्या होगा, रेप क्या होगा, या फिर मर्डर क्या होगा। यानी कि ऑफेंस की परिभाषा को बताया जाता है ताकि आप इन डिटेल समझ सकें कि कौन-कौन सी वो चीजें हैं जो करने पर इसको एज एन ऑफेंस कंसिडर किया जाएगा। यहां पर फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं सब्सटैंटिव Criminal Law की अगर बात की जाए तो हमारे इंडिया में जो सब्सटैंटिव Criminal Law है दैट इज, या रादर हुआ करता था अभी तक, that is IPC, Indian Penal Code, जिसकी अलग-अलग धाराएं, अलग-अलग सेक्शंस हमको ये बताती हैं कि थेफ्ट क्या कहलाएगा, रेप क्या कहलाएगा, मर्डर क्या कहलाएगा, या फिर outraging the modesty of a woman क्या कहलाएगा, अटेम्प्ट टू मर्डर क्या कहलाएगा। तो इस तरीके से अलग-अलग ऑफेंसेस को यहां पर हमारे लिए एनलिस्ट किया जाता है। हाउएवर, इसी के साथ-साथ अगले ही सेक्शन में यह भी दिया होता है कि अगर किसी व्यक्ति ने रेप किया, अगर किसी व्यक्ति ने मर्डर किया, अगर किसी व्यक्ति के द्वारा यहां पर कोई क्राइम किया गया, तो इन सभी चीजों के लिए उस व्यक्ति को क्या पनिशमेंट दी जाएगी। कहने का मतलब, when we talk about the substantive law, substantive law basically defines the offense as well as provides for the punishment of the same. यानी अगर आपने कोई एक ऑफेंस किया है तो क्या वो क्या वो यहां पर कंसिडर किया जाएगा एज थेफ्ट और नॉट, क्या वो कंसिडर किया जाएगा एज रेप और नॉट, ये चीज सबसे पहले बताई गई है। और उसके साथ-साथ उसके लिए मिलने वाली पनिशमेंट जो होती है उसका भी यहां पर विवरण दिया गया है। ठीक है, then what is procedural law? Sir suppose करिए I am a person जिसपे यह आरोप लगा है कि इस व्यक्ति ने किसी का मर्डर किया है, बट अभी तो आरोप ही लगा है, ये चीज सिद्ध तो नहीं हुई है, अभी तक एज अ प्रूफ तो ये चीज नहीं आई है। तो उस स्थिति में जहां पर अभी केवल और केवल आरोप लगा हुआ है, इसीलिए आपको और हमको उस पनिशमेंट तक कैसे पहुंचाया जाए, मुझे किस प्रकार से कोर्ट में बुलवाया जाएगा, मुझे कैसे जो है एविडेंसेस प्रस्तुत करने का अधिकार दिया जाएगा, कैसे जो है मेरे द्वारा लाए गए विटनेसेस की बात को सुना जाएगा और कैसे उस ऑफेंस के लिए जो पनिशमेंट है उस तक मुझे पहुंचाया जाएगा। इस तरीके से पूरी की पूरी ये जो कार्यक्रम है, इनकी जो प्रक्रियाएं हैं वो आपकी प्रोसीजरल लॉ में दी हुई होती है। जो हमारा सब्सटैंटिव लॉ होता है वो केवल इतना बताता है भाई ये ऑफेंस है और इसके लिए ये पनिशमेंट है। बट जब हम बात करते हैं हमारे प्रोसीजरल लॉ की, तो वो ये बताता है कि कैसे कैसे प्रोसीजर फॉलो किया जाना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति ने यहां पर किसी व्यक्ति के ऊपर आरोप लगे हैं तो समन कैसे होगा, एग्जामिनेशन इन चीफ कैसे होगा, क्रॉस एग्जामिनेशन कैसे होगा, किस प्रकार से एविडेंसेस को प्रस्तुत करने दिया जाएगा, ये सारी चीजें कहां दी हुई होती हैं? इन द प्रोसीजरल लॉ। इसीलिए जब हम बात करते हैं सब्सटैंटिव लॉ की, तो आपको पता होना चाहिए हमारे यहां अलग-अलग कानून है, जैसे कि एनडीपीएस एक्ट, जिसको हम narcotics drugs and psychotropic substances act, या फिर IPC जिसको Indian Penal Code, या फिर प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट जिसको पीसीए के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा there are procedural criminal laws, procedural criminal laws, for example CrPC, जो कि क्या बता रहा है सर, ये बेसिकली हमको बता रहा है कि प्रोसीजर कैसे होगा, रूल्स एंड प्रोसेसेस कैसे होंगे, किस चीज के लिए, इन्हीं कानूनों को एनफोर्स करवाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी व्यक्ति ने मर्डर किया है तो धारा 302 ऑफ IPC के तहत उसको सजा मिलनी चाहिए। तो उसको सजा तक कैसे पहुंचाया जाए, उसको सजा तक कैसे पहुंचाया जाए, ये चीज जो है वो कहां मेंशन्ड है सर एंड मैम, ये चीज जो है वो दी गई है आपके प्रोसीजरल लॉ के अंतर्गत। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने आपको पहले सीआरपीसी और IPC के बीच का डिफरेंस समझाने की कोशिश करी है। अब आते हैं सर थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में, जो कि आपके डिफरेंट एग्जामिनेशंस में पूछे जाने के चांसेस हैं कि IPC जो है आखिर ये कब बना, कैसे बना, इसमें कितनी धाराएं थी, कितने सेक्शंस थे। All of this will be dealt in over here. When we talk about the, uh, uh, IPC, आपको पता होना चाहिए कि ब्रिटिशर्स जब इंडिया में आए तो उस समय अलग-अलग राजाओं के साम्राज्य थे। तो ये राजा क्या करते थे, ये अपने हिसाब से ही कानून बनाया करते थे। तो अलग-अलग इनके साम्राज्यों में there used to be different laws and हर एक कानून के, हर एक ऑफेंस के लिए अलग पनिशमेंट होती थी जो राजा डिसाइड करके देता था। तो इस तरह से there was no uniformity all throughout the nation. ऐसा नहीं था कि पूरे हिंदुस्तान या पूरे भारतवर्ष में ये कानून लागू होगा या किसी ने अगर चोरी करी तो उसको ये पनिशमेंट होगी, ऐसा मेंशन नहीं था। It was different for different regions, different for different kingdoms of the kings. ठीक है, बट जब हमारे देश में ब्रिटिशर्स आए, उन्होंने सोचा कि चूँकि हमें रूल करने में थोड़ी सी आसानी होगी अगर there will be uniform laws for the nation, तो इस वजह से उन्होंने क्या किया, first law commission in the year 1834 बिठाया गया। इस फर्स्ट लॉ कमीशन के चेयरमैन जो थे उनका नाम था sir Thomas Macaulay. Thomas Macaulay ji जो हैं इनको कार्य दिया गया कि आप हिंदुस्तान में थोड़ा ट्रैवल करिए और आप ट्रैवल करने के बाद इनके जितने भी कानून हैं उन सभी कानूनों को कंसोलिडेट कर कर हिंदुस्तान के लिए एक दंड संहिता बनवाएँ, एक पीनल कोड बनवाएँ, जिस चीज के चलते 1837 में जाकर इन्होंने अपना पहला ड्राफ्ट जो है वो यहाँ पर दिया। इस पहले ड्राफ्ट के अंतर्गत हमारे पहला Indian Penal Code जो है उसका ड्राफ्ट सबमिट किया गया। हाउएवर इस ड्राफ्ट में भी अभी बहुत ज्यादा चेंजेस हुए, स्पेकुलेशंस आए, डिस्कशंस हुए, जो कि अप्लाई होते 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 कई साल गुजर गए। And then it was the year 1860 का अक्टूबर सिक्स्थ जब हमने अडॉप्ट और इनैक्ट किया कि ये हमारा Indian Penal Code होगा, ये हमारी भारतीय दंड संहिता होगी। हाउएवर, हाउएवर अभी भी ये चीज लागू नहीं हुई। ये लागू कब हुआ सर? ये लागू हुआ from first of January 1862। I hope आप ये चीज समझ गए होंगे कि ये कानून जो है वो लागू हुआ फर्स्ट ऑफ जनवरी 1862। ये कानून जो है वो, अ, अडॉप्ट और इनैक्ट किया गया कब? Sixth of October 1860। And इसके बाद जितने भी प्रायर यहाँ पर हमारे कानून थे अलग-अलग राजाओं के दौरान, उन सभी को यहाँ पर रिप्लेस कर दिया गया। समझ में आ गया? तो ये है एक छोटा सा background of Indian Penal Code. थोड़ा सा और जानते हैं इसके बारे में। तो आप देख सकते हैं Indian Penal Code जो है इसको 23 पार्ट्स में बांटा गया था और इसमें कुछ 511 सेक्शन जो है वो हुआ करते थे। आप यहाँ देख सकते हैं अलग-अलग चैप्टर वाइज जो है क्या चैप्टर्स थे यहाँ पर। मेजर वंस आपको पता है डेफेमेशन से रिलेटेड है, मैरिज से रिलेटेड है, ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड है, प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, ऑफेंसेस Related to coin and government stamps यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। Abduction, kidnapping, abduction of persons under 16 years of age, women के अगेंस्ट, चिल्ड्रन के अगेंस्ट, शादी से जुड़े हुए uh, जो यहाँ पर कानून है, इस प्रकार से बहुत सारे अलग-अलग चैप्टर्स हमारे यहाँ पर दिए गए थे IPC में। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, सर आप अगर कह रहे हो दिए गए थे, आप अगर कह रहे हो कि आ, ये कानून जो है इनको रिप्लेस कर दिया गया है, सो डू यू मीन कि अब हमारे यहाँ IPC कहीं पर भी लागू नहीं होगा, पूरी तरह से हट चुका है? आंसर इज नो, ऐसा नहीं है। अभी भी बहुत सारे केसेस हैं जो कि चल रहे हैं IPC की धाराओं के ऊपर। तो जितनी भी IPC की धाराओं पे चल रहे केसेस हैं, अंडर ट्रायल्स हैं, वो अभी भी उन्हीं पर्टिकुलर के, उसी पर्टिकुलर कानून के हिसाब से चलेंगे। क्योंकि आपको पता होगा article number 20 of our constitution says that no ex post facto law, यानी अगर आप कोई भी नया कानून लेकर आते हो तो वो बैक डेट से अप्लाई नहीं होगा, वो आगे आने वाली डेट से अप्लाई होगा, जो कि फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 से हो चुका है। जिसका मतलब ये हुआ कि जो पुराने केसेस हैं वो आज भी सीआरपी, वो आज भी IPC के तहत ही ट्राई किए जाएँगे। ठीक है, I hope I have made sense with this statement, because कई बच्चों को इस चीज में बहुत डाउट होता है। चलिए अब बात करते हैं सर बीएनएसएस की, सॉरी बीएनएस की, दैट इज भारतीय न्याय संहिता। जैसा कि आपको पता है भारतीय न्याय संहिता जिसको हम बीएनएस कहते हैं, इसने जो है रिप्लेस किया है IPC को। आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन इस प्रकार का आ सकता है कि इनमें से किस कानून ने भारत IPC को जो है रिप्लेस किया है, तो BNSS, BNS, BNS and BSA. तो आपको बनना चाहिए सर ये बीएनएस है, ठीक है। तो इसने रिप्लेस किया है IPC को। IPC जो है उसमें कितने सेक्शंस थे? 511। इसमें कितने सेक्शंस हैं? 358, 358, ठीक है। इसके अलावा when we talk about the definitions या इंटरप्रिटेशंस, तो जैसा कि मैं आपको हमेशा पढ़ाता हूं, समझाता हूं, इवन when हमने कॉन्ट्रैक्ट लॉ के बारे में पढ़ा था कि 99% टाइम्स ये चीज सच होती है कि कोई भी कानून जब आता है तो उसका सेक्शन नंबर 2 जो है वो डेफिनेशन से रिलेटेड होता है, जो कि डिफाइन करता है कि इस सेक्शन में जहाँ पर जो जो चीजें यूज होंगी उनका इंटरप्रिटेशन कैसे किया जाना चाहिए, उनको कैसे जो है यहाँ पर डिफाइन किया जाना चाहिए। इसीलिए चूँकि ये चीज IPC में मिसिंग थी कि कोई एक पर्टिकुलर सेक्शन उसकी बात नहीं कर रहा था, रादर सेक्शन 8 से लेकर 52 ए तक अलग-अलग डेफिनेशंस अलग-अलग सेक्शंस में यहाँ पर स्प्रेड थी। अब उन सभी चीजों को कंसोलिडेट किया गया है 39 क्लॉजेस में, और कितने, किस सेक्शन में? सेक्शन नंबर 2। तो आपको यह पता होना चाहिए दैट डेफिनेशंस और इंटरप्रिटेशंस एक सेक्शन में यहाँ पर जो है अब कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ नए ऑफेंसेस को यहाँ पर ऐड किया गया है, जैसे कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। आप सभी को पता होगा हमने कितनी बार बात करी है, जहाँ पर बहुत सारे लोग मिलके कुछ लोगों को अगर मार देते हैं, जिसको हम मॉब लिंचिंग कहते हैं, तो उसके लिए प्रावधान रखा गया है। कुछ पिटी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स भी यहाँ इंक्लूड किए गए हैं, टेररिस्ट एक्ट्स को इंक्लूड किया गया है। आपने देखा होगा कई वीडियोस आते हैं जहाँ पर हमारी माताएँ बहनें जब वॉक करने जाती हैं या, अ, मार्केट से लौट रही होती हैं तो उनकी चेन पकड़ के खींच ली जाती है, स्नैचिंग की जाती है, तो उस चीज के लिए भी अब अलग से प्रावधान रखा गया है। Sexual intercourse by employing deceitful means, very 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 controversial one, जहाँ पर बात की जा रही है किस प्रकार से अगर एक पुरुष एक महिला के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, उनको ये झूठा दिलासा देकर कि हम आपके साथ शादी करेंगे डिसीटफुल मींस से, तो उस स्थिति में कैसे उनको जो है 10 साल के लिए अब जेल में भेजा जा सकता है। वेरी डेंजरस, वेरी डेंजरस, क्योंकि आपको पता है 498A जो हमारे IPC का था, even it was considered to be very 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 controversial, क्योंकि ऐसा माना गया है कि it was given as a shield to the women, but ultimately even the courts have said that it turned out to be a sword that was given in their hands, क्योंकि कितनी महिलाओं ने अपने हक के लिए तो लड़ाई करी, बट उससे कहीं ज्यादा महिलाओं ने इसका दुरुपयोग किया अपने इन-लॉज और अपने जो हस्बैंड और उनकी फैमिली में जितने भी लोग हैं उनको यहाँ पर बुरी तरह से फंसाकर जेल में डालने के लिए। ठीक है, तो yes this can be a tool again जो कि महिलाओं के हाथों में है और इसका जो है यहाँ पर गलत उपयोग हो सकता है। इसके अलावा sir and ma'am we talk about the grievous hurt. Grievous hurt की बात कर रहे हैं कि इसके लिए अगर आप ग्रीवियस हर्ट कर रहे हो जिससे परमानेंट डिसेबिलिटी आ रही है या एक वेजिटेटिव स्टेट में व्यक्ति पहुँच जाता है, तो इवन that is something जो कि यहाँ पर आपको एक ऑफेंस की तरह इंक्लूड किया हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा हायरिंग, एम्प्लॉइंग और engaging a child to commit any offence, अगर आप एक बच्चे को किसी प्रकार का ऑफेंस कमिट करने के लिए कह रहे हैं तो फिर वो भी यहाँ पर एक ऑफेंस की तरह ऐड किया गया है। ठीक है, I hope आपको ये सभी चीजें जो हैं वो समझ में आई होंगी। So these are some of the laws, uh, some of the offences जो कि ऐड किए गए। इसके अलावा yes, punishment has been enhanced for 33 offences. 33 offences हैं जिनके लिए पनिशमेंट को बढ़ाया गया है, इनहांस किया गया है। जैसे कि कौन सी पनिशमेंट, uh, कौन से offences, causing death by negligence, causing hurt to deter public servant from duty, यानी अगर आप किसी एक पब्लिक ऑफिसर को ड्यूटी करने से रोक रहे हो, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट या फिर चीटिंग। इनके अलावा ये तो हो गई पनिशमेंट की बात। पनिशमेंट यानी जहाँ पर आप किसी व्यक्ति को जेल भेज रहे हो, इंप्रिजन कर रहे हो। इसके अलावा फाइन भी इंक्रीज किया गया है अप्रोक्सीमेटली 83 ऑफेंसेस का। कितने ऑफेंसेस का? 83 ऑफेंसेस का। But when we talk about punishment, other than imprisonment, other than, uh, the, uh, uh, imprisonment and other than the fine, there is one more thing which has been included. And what is that one thing? So that one thing is community service. आप सभी ने वेब सीरीज देखी होगी, उन वेब सीरीज में आपने देखा होगा जब किसी के द्वारा एक पिटी ऑफेंस कर दिया जाता है, लेकिन we do not want them to go like that. हम उनको पनिश करना चाहते हैं, उनको एहसास दिलाना चाहते हैं कि उन्होंने क्या गलत किया है, तो उस स्थिति में कम्युनिटी सर्विस करवाई जाती है। वैसे ही अब हमारे यहाँ भी कम्युनिटी सर्विस जो है वो यहाँ शुरू किया जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी व्यक्ति ने कचरा फैलाया है किसी ऐसी जगह जहाँ नहीं फैलाया जाना चाहिए, तो उनसे जो है रोड पर झाड़ू लगवाया जा सकता है। उनसे जो है जितनी भी हमारे गार्डन्स हैं इन जगहों पर क्लीनिंग करवाई जा सकती है। अगर कोई व्यक्ति है जिन्होंने बुक्स को सही तरीके से नहीं डील किया है तो, या किसी बच्चे को पढ़ने नहीं दिया, या इस प्रकार से कोई भी एक पिटी ऑफेंस है जहाँ पर उतनी ज्यादा पनिशमेंट देने की जरूरत नहीं है, तो उसमें जो है कम्युनिटी सर्विस कराई जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल, आपसे कहा जा सकता है कि आप जिस प्रकार से पूरी की पूरी लाइब्रेरी है उनकी बुक्स को निकालिए, उनको साफ करिए और उनको दोबारा से जमाइए। तो ऐसी कुछ चीजें जो है वो डेफिनेटली करवाई जा सकती हैं। It is for making the person realise that they have done something wrong, at the same time punishing them but not punishing them to the extent जहाँ पर वो उनके मन में एक नेगेटिव थॉट आ जाए। ठीक है जी। इसके अलावा sir and ma'am, offences against women and child जो कि पहले अलग-अलग सेक्शंस में स्कैटर्ड थे, अब उन सभी को एक chapter, that is chapter number 5, इसके अंतर्गत बीएनएस में लाया गया है। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं न्यू मॉडिफाइड डेफिनेशंस की। यस, यहाँ पर कुछ डेफिनेशंस जो हैं स्पेसिफाई की गई हैं। फॉर एग्जांपल, बच्चे की परिभाषा, who will be considered to be a child, ये बताया गया है that a person who is below the age of 18 years shall be considered as a child. इसके अलावा डेफिनेशन में इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल रिकॉर्ड्स को इंक्लूड किया गया है। तो जब भी कभी बोला जाएगा वर्ड डॉक्यूमेंट, तो the word document will also include electronic and digital records, क्योंकि आप सभी को पता है आज के समय में हम सभी जो है ज्यादातर ट्रांजैक्शंस जो है वो डिजिटल फॉर्म में ही कर रहे हैं, ज्यादातर डॉक्यूमेंटेशन हमारा डिजिटल फॉर्म में होता है, तो उन सभी डिजिटल डॉक्यूमेंट्स को भी यहां पर कंसिडर किया जाएगा एज अ डॉक्यूमेंट। इसके अलावा sir transgender is basically included under the definition of gender, जहां जेंडर शब्द को परिभाषित किया गया है एज मेल एंड फीमेल, उसके साथ एक और वर्ड ऐड कर दिया गया है दैट इज ट्रांसजेंडर। तो आप सभी समझ सकते हैं कि किस प्रकार से हमारे यहाँ transgenders rights act of the year 2019 जो आया था, उस कानून को भी मद्देनजर रखते हुए जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनके अधिकारों की यहां बात की जा रही है। तो अब अगर lesbian, gays, bisexual, transgenders, asexuals, ये सभी लोग हैं L G B T I Q A plus community, उनके लिए भी यहां पर डेफिनेशन में इंक्लूजन है। इसके अलावा sir and ma'am movable property की डेफिनेशन को एक्सपैंड किया गया है। मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन को एक्सपैंड करते हुए कहा गया है that any property, any property of any description except land और थिंग्स अटैच टू the earth, यानी वो चीजें जो परमानेंटली कहीं पर अटैच की गई हो, उन चीजों को यहां पर मूवेबल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन से हटाया गया है और उसके अलावा जितनी भी प्रॉपर्टी है उसको मूवेबल कहा गया है। हाउएवर अगर आप IPC में जाएं मूवेबल प्रॉपर्टी में, तो it use to include only corporeal property. Corporeal जिसको आप छू सकते हो, केवल उसी प्रॉपर्टी को यहां पर मूवेबल प्रॉपर्टी कंसिडर किया जाता था इफ इन केस उसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। बट अब ये डेफिनेशन जो है वो और ब्रॉडर एस्पेक्ट ले रही है, जिसके तहत आप ये कंसिडर कर सकते हो कि थिंग्स, अ, जो कि आप इवन टच नहीं कर सकते, for example patent and all, ये सभी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स भी अब यहां पर इंक्लूड हो सकते हैं। समझ में आया? सो ये है वो डेफिनेशन में चेंजेस जो कि आपके लिए बीएनएस के अंतर्गत आए हैं। अब यहां बात की जा रही है न्यू ऑफेंसेस जो कि बीएनएस के अंदर हैं, तो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जो है वो यहां पर लाया गया है, जो कि बताता है कि अगर आप अनलॉफुल एक्टिविटी कर रहे हो जैसे kidnapping, robbery, vehicle theft, extortion, contract killing, ये सब चीजें, लेकिन आप कैसे कर रहे हो, बाय Group of persons acting in concert singly or jointly either as a member or on behalf of an organized crime syndicate. यानी अगर there is a group जो कि इस चीज को प्लान कर रहा है और उसको एग्जीक्यूट करने के लिए पूरा ग्रुप या आधा ग्रुप या उसमें एक व्यक्ति भी जा रहा है तो भी वो आपके ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की डेफिनेशन के अंतर्गत आएगा। इसके अलावा ऑर्गेनाइज्ड क्राइम सिंडिकेट का मतलब क्या होगा? A group of two or more persons acting either singly or jointly as a syndicate or gang indulging in continuing unlawful activity. यानी दो या दो से अधिक लोगों का गुट जो कि या तो इंडिपेंडेंटली यानी सिंगली जाकर जो है कमिट करते हैं या साथ में जाकर कमिट करते हैं, लेकिन उनका अल्टीमेट एम यहां पर क्या है? कंटिन्यूइंग दी अनलॉफुल एक्टिविटीज। ठीक है, अब यहां पर आपको यह भी बताया गया है कि कंटिन्यूइंग अनलॉफुल एक्टिविटी का मतलब क्या होगा। It will be an activity which is prohibited by law, which is a cognizable punishable offense. What do you mean by cognizable? Cognizable offenses are those offenses for which the police can arrest the person without even the need of having a warrant. Whereas when we talk about non-cognizable offenses, ये वो ऑफेंसेस होते हैं जिसके लिए मैजिस्ट्रेट साहब से जाकर आपको वारंट लेने की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, चलिए अब बढ़ेंगे सर एंड मैम हम थोड़ा सा आगे। यहां पर आप टेररिस्ट एक्ट जो है इसको भी डिफाइन किया गया है एज अ न्यू एक्टिविटी। आप देख सकते हैं बहुत सारी चीजें including counterfeiting of paper currency और कॉइन्स और एनीथिंग, उसको भी इसमें कंसिडर किया गया है as a part of terrorist activity. इसके अलावा ये sexual intercourse by employing deceitful means, section number 69 of BNS जो कि बात करता है having a sexual intercourse with a woman by means of making a promise to marry. Deceitful means है जहां पर मैं ये वादा कर रहा हूं कि हां मैं आपसे शादी करूंगा, without any intention of fulfilling the same, जहां पर इंटेंशन नहीं है कि मैं शादी करना चाहता हूं, and that sexual intercourse not amounting to the offense of rape. When we say that sexual intercourse not amounting to the offense of rape, by that we mean कि यहां पर महिला की कॉन्सेंट है। अगर, अगर कॉन्सेंट नहीं होती सो ऑफ कोर्स वो रेप की परिभाषा के अंतर्गत आ जाता और वहां पे कवर्ड होता। क्लियर है? I hope यहां तक चीजें आप लोगों को समझ में आ रही हैं। चलिए let's move ahead to deceitful means. When we talk about deceitful means, it means inducement, inducement or false promise. For what? Sir, employment or promotion of marrying.
मैरिंग, की वादा कर रहे हैं कि आपसे शादी करेंगे, या फिर शादी कर रहे हैं सप्रेसिंग द आइडेंटिटी, झूठी यहाँ पर आइडेंटिटी बताकर जो है वो शादी की जा रही है, तो उन चीजों को डेफिनेटली इसमें कवर किया गया है। And what is that punishment which has been given? Sir, the punishment which has been given is imprisonment which may extend up to 10 years. 10 साल आपको अपने जीवन के जेल में बिताने पड़ेंगे। एंड यही वो चीज है जो सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल है, because it will become really very difficult to prove कि क्या सचमुच कोई डिसीटफुल मींस था। आप ये कैसे प्रूव करोगे? क्योंकि आपको पता है एक तरफ सरकार जो है वो लिव इन रिलेशनशिप्स को, आ, जो है अनुमति दे रही है और दूसरी तरफ आप ऐसे कानून लेकर आ रहे हो, तो ये दोनों ही चीजें यहाँ पर कॉन्ट्रडिक्ट करती हुई दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा yes, this kind of offence will be cognizable. When we say it will be cognizable, तो कहने का तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य है कि यहाँ पर अरेस्ट किया जा सकता है by the police without any warrant. किसी भी वारंट की आवश्यकता यहाँ पर नहीं पड़ेगी। इसके अलावा this is non bailable. When we say it is non bailable, कहने का मतलब इसमें आसानी से बेल नहीं मिलेगी and it will be triable by the court of session. Session court जो है इसको ट्राई करेगा। जी, I hope यहाँ पर एक आपको, अ, थोड़ा सा आइडिया मिला होगा एज टू कि IPC में क्या कुछ नई चीजें जो हैं वो इंक्लूड करके अब बीएनएस बनाया गया है। इसके बाद अब हम बात करेंगे सीआरपीसी की। जैसा कि मैंने आपको बताया, सीआरपीसी की जब बात की जाती है, it is criminal procedure code. Criminal procedure code जो है या कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जो है, ये एक ऐसा कानून है जो कि प्रोसीजरल लॉ की तरह एक्ट करता है। And when we say procedural law, by that we mean, ये हमको बेसिकली बताता है कि किस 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 प्रकार से आप समन करोगे, आप कैसे जो है वारंट इशू करोगे, आप किस प्रकार से examination and chief and cross examination of the witnesses करोगे, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर बताई जाती हैं। So all of the procedures through which the substantive law can be enforced, through which we can lead the accused to, to the punishment, वो आपको प्रोसीजर्स यहाँ पर बताए जाते हैं। इंडिया में अगर हम बात करते हैं सीआरपीसी की, तो सर ये कानून भी 1860 में बनकर तैयार हुआ था अलोंग विद द IPC. जैसे ही IPC पास हुआ था उसके बाद सीआरपीसी भी आ गया था। हाउएवर बहुत बारी इसको अमेंड किया गया है एंड फिर उसके बाद 1898 में एक अलग कानून यहाँ पर लाया गया था रिप्लेस करते हुए। फिर finally sir and ma'am fourteenth parliamentary report आती है of the first law commission. First law commission की 14वीं रिपोर्ट जो आती है वो बहुत सारे प्रपोजल्स देती है कि हमें क्रिमिनल जस्टिस रिफॉर्म्स लाने चाहिए।
एंड इस कमेटी के रिकमेंडेशंस को जो है कंसिडर किया जाता है। And then finally in the year 1973 एक नया कानून जो है हमारे देश में पास किया जाता है। ठीक है, I hope I am clear. चलिए अब बढ़ेंगे आगे। सीआरपीसी के बारे में मैंने आपको बता दिया। Now we are talking about BNSS, that is Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. Guys and girls, हम इन सभी चीजों को और डिटेल में पढ़ेंगे एक एक करके हमारी, अ, क्लासेस में। तो अगर आप लोग चाहते हो कि आप अपने एग्जामिनेशन की तैयारी बहुत स्ट्रांगली करें, सो I would recommend कि आप Unacademy के साथ जल्द से जल्द जुड़िए। अभी बहुत ऑफर्स चल रहे हैं, आप उनका फायदा उठा सकते हैं। If in case you want तो I can help you out by telling you कि there is a code which is B A R live. इस कोड की मदद से अगर आप 3 ईयर या 5 ईयर एलएलबी की तैयारी कर रहे हैं, Unacademy के साथ जुड़िए, you will get to see the maximum discount that is available on Unacademy's portal. चलिए तो अब हम यहां बात करते हैं भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बीएनएसएस। ये बेसिकली जिस प्रकार से आपके, अ, अ, जो सीआरपीसी था उसमें 484 सेक्शंस थे, BNSS will now have 531 sections. ठीक है, a total of 177 provisions have been changed and 39 new subsections जो हैं वो यहां पर ऐड किए गए हैं। इसका अल्टीमेट उद्देश्य क्या है बीएनएसएस का लाने का? ऑफ कोर्स आपने सुना है हमारे यहाँ कि हम कहते हैं तारीख पे तारीख मिलती जाती है लेकिन न्याय नहीं मिलता है ना, there is delayed justice. तो हम क्या चाहेंगे सर? स्पीडी जस्टिस होनी चाहिए, है ना। हम ये चाहेंगे कि जल्द से जल्द न्याय तक पहुंचा जा सके। उसके अलावा हम चाहेंगे कि भैया ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी आए इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज की। ऐसा नहीं होना चाहिए कि इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज जो हैं वो समय पे समय लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, तो इसीलिए अकाउंटेबिलिटी उनकी आनी चाहिए। साथ ही साथ क्रिमिनल जस्टिस को मोर विक्टिम सेंट्रिक जो है वो यहां पर बनाने की कोशिश की जा रही है जी। अब बीएनएसएस में सबसे इंपॉर्टेंट चीजें क्या हुई हैं sir? The very first and the most important thing is that they have made forensic investigation a mandate. अब ये कह दिया है बहुत सारे ऑफेंसेस के लिए कि फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन जो है वो मैंडेटेड है। When we say forensic investigation mandated है, कहने का तात्पर्य कि अब उन ग्रीवियस, अ, या रादर हीनियस क्राइम्स के लिए आपको फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन करवानी ही पड़ेगी, मैंडेटेड। और आप सभी को याद होगा हमारे देश में criminal procedure identification code already आ चुका है, जिसमें डेटा कलेक्शन की बात की गई है और मेजरमेंट जो कि कलेक्ट किया जा सकता है उसके स्कोप को बढ़ाने की भी बात करी थी। तो इसीलिए आप देख सकते हो किस प्रकार से एक सिनर्जी बिटवीन द लॉज जो है वो लाने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। Then all the inquiries, proceedings and trials are now to be held in electronic mode. जितनी भी चीजें हैं इनमें ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक मोड का उपयोग किया जाए। At the same time production of electronic communication devices shall now be allowed in the courts for investigation, trial and inquiry. जैसा कि आपको पता है, अगर लेट सपोज मुझे कोर्ट में जाना पड़ेगा क्या करने के लिए, एक क्राइम को रिपोर्ट करने के लिए मैं पुलिस स्टेशन जाऊँगा, तो हमेशा ही कहा जाता है यार हमें पुलिस के चक्कर प-, पचड़े में नहीं पड़ना चाहते, उनके चक्कर में नहीं पड़ना चाहते, क्योंकि फिर हमें बार-बार पुलिस स्टेशन बुलाया जाएगा, बार-बार कोर्ट्स में पेशी होगी, तो कोई इस चीज के लिए एज अ विटनेस सामने आना नहीं चाहता। तो इन सभी चीजों को ईज आउट करने के लिए, और आपने पुरानी मूवीज में भी देखा होगा बहुत ज्यादा कि, अ, जो, अ, जो हमारे क्रिमिनल्स होते हैं उनको जब एक कोर्ट से ले जाया जाता है, एक जेल से, उसके बीच में जो है उनको छुड़ाने के लिए लोग आ जाते हैं, अटैक कर देते हैं, या फिर, अ, जो लोग हैं वो उनको मार डालते हैं जिनको ये डर होता है कि उनके नाम भी सामने आ जाएँगे। तो इन सभी चीजों को अवॉइड करने के लिए कह रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा यूज जो है अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का करना चाहिए। ऐसी प्रक्रियाएँ बनाई जाएँ जिसके तहत WhatsApp, video conferencing, sorry WhatsApp बोल रहा हूं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और इन सभी की मदद से लाइव प्रेजेंस जो है वो हो सके विटनेसेस की, या फिर, अ, जितने भी यहाँ पर क्रिमिनल्स अक्यूज्ड हैं उनकी भी। ठीक है, तो ये कुछ टेक्नोलॉजी के इनकॉर्पोरेशन के लिए चीजें लाई जा रही हैं। आप यहाँ देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन इंक्लूड करो, ऑडियो वीडियो इलेक्ट्रॉनिक मींस का जो है ज्यादा से ज्यादा उपयोग किया जाए। जब भी कभी कहीं पर सर्च और सीजर हो रहा है, आप किसी के घर पे जा रहे हो, वहाँ पे जाने के बाद पुलिस अगर उस पर सर्च कर रही है तो उसका बकायदा वीडियोग्राफी होनी चाहिए और जो विटनेस हैं उनके साइन अब मैंडेटरी होंगे, ताकि ये प्रूफ हो सके कि हाँ भाई जो यहाँ पे रिकॉर्ड किया है वो सत्यता है, उसका प्रूफ यहाँ पर है। नेक्स्ट, ट्रायल्स वगैरह जो है ये एक्स पार्टे किए जा सकते हैं, जजमेंट एक्स पार्टे किया जा सकता है। What do you mean by ex parte? Sir and ma'am, when we say ex parte मतलब in the absence of one party. अगर दो पार्टीज के बीच में डिस्प्यूट है, एक पार्टी को बुलाया गया, वो नहीं आ रही है, एब्सकाउंडिंग है, भाग चुकी है, भगोड़े हैं, तो भी एक्स पार्टे डिसीजन लिया जा सकता है। आप भाग के जाइए, आप नहीं आ रहे अपना पक्ष देने, हम आपको यहाँ से जो है पनिश करेंगे, आपके खिलाफ जो है जजमेंट दिया जाएगा। इसके अलावा first information report FIR register करने के लिए अब आपको पुलिस स्टेशन जाने की आवश्यकता नहीं है। जी हाँ, पुलिस स्टेशन जाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब there is a provision of something which is known as E F I R. Electronically आप एफ आई आर को दर्ज कर सकते हैं। साथ ही साथ जीरो एफ आई आर को फाइनली स्टैट्यूटरी प्रोविजन मिल चुका है। कहने का मतलब जीरो एफ आई आर एक ऐसी एफ आई आर होती है जो कि आप कहीं भी किसी भी जुरिस्डिक्शन के, अ, अ, जो थाने हैं वहां जाके करवा सकते थे। होता यह था कि पुलिस जो है वो ये कहती थी एट टाइम्स कि भैया हम इस केस को नहीं लेंगे क्योंकि ये हमारे क्षेत्रफल में नहीं आता, ये हमारे जुरिस्डिक्शन में नहीं आता। तो अब उस चीज को अवॉइड करने के लिए हमारे यहाँ एक प्रिंसिपल, एक प्रोविजन आया था जिसको हम कहते थे जीरो एफआईआर। कोर्ट्स ने कहा कि भाई जीरो एफआईआर हर पुलिस थाने को दर्ज करनी पड़ेगी, बट उसमें भी कई बार मना कर दिया जाता था क्योंकि लोगों को पता नहीं होता था, वो अवेयर नहीं होते थे अपने राइट्स के बारे में। एंड कई बार पुलिस स्टेशन में जो है बहुत ज्यादा, अ, अ, जो है यहां पर एरोगेंस और ईगोइस्टिक पुलिस ऑफिसर्स कुछ होते थे, उनकी वजह से जनता को जो है परेशान होना पड़ता था। बट अब इस चीज को मैंडेट कर दिया गया है, कानून में डाल दिया गया है कि आप कहीं भी हो, कहीं से भी आप एफआईआर रजिस्टर कर सकते हैं। It is not required for you to even visit the, visit the police station now. इसके अलावा फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन मैंडेट किया गया है सात साल से ज्यादा के ऑफेंसेस के लिए। ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी, सर्च अगर विदाउट वारंट किया जा रहा है तो। जजमेंट ऑफ एक्विटल या कन्विक्शन जो है, जिस दिन आखिरी, आखिरी आर्ग्यूमेंट हो जाता है, यानी कंप्लीशन ऑफ आर्ग्यूमेंट हो जाता है, उसके तीस दिन के अंदर अंदर जजमेंट जो है वो फाइनली पास करना पड़ेगा। फिर ट्रायल और इंक्वायरी जो है ये डेली बेसिस पे होनी चाहिए। Provides that all trials, inquiries and proceedings are to be held in electronic mode. Then provide for attachment of accused property in cases of financial offenses. अगर कोई व्यक्ति किसी प्रकार का ऐसा ऑफेंस कर रहा है जिसमें फाइनेंशियल ऑफेंस की तरह उसको कंसिडर किया जा रहा है, तो सर, तो सर अब यहां पर क्या होगा? ऐसी स्थिति में अगर फाइनेंशियल ऑफेंस यहां पर है तो उस समय आप प्रॉपर्टी जो है वो अटैच करवा सकते हैं। किसकी प्रॉपर्टी अटैच की जा सकती है? उस अक्यूज्ड की प्रॉपर्टी को यहां पर अटैच किया जा सकता है। ठीक है, I hope ये चीज समझ में आई होगी। चलिए, यहां पर आपको अलग-अलग चीजें जो मैंने आपको समझाई वो बताई गई हैं, आप इनको देख लीजिएगा। Coming to Indian Evidence Act, Indian Evidence Act की अगर बात की जाए तो ये फिफ्टींथ ऑफ मार्च 1872 को इनैक्ट हुआ था और फर्स्ट ऑफ सितंबर 1872 से ये लागू हो गया था। ये जो है पूरे हिंदुस्तान में एप्लीकेबल था, other than Jammu and Kashmir for obvious reasons.
एंड इसका अल्टीमेट एम क्या था? Uniform set of rules and regulations लाना for what sir? For admissibility and relevancy of evidence. Evidence यानी जितने भी एविडेंसेस हमारे यहाँ पर प्रस्तुत किए जाएँगे उन एविडेंसेस की रेलेवेंसी को, एडमिसिबिलिटी को, कि क्या ये एडमिटेबल, एडमिसिबल है in the court of law, क्या इस चीज को जो है रेलेवेंट कंसिडर किया जाएगा in the court of law, उस चीज को इंश्योर करने के लिए ये कानून जो है वो लाया गया था। ये अप्लाई करता है ना केवल क्रिमिनल बट, बट सिविल और रेवेन्यू केसेस पे भी, क्योंकि एक ही एविडेंस एक्ट है, यही सिविल मैटर्स, यही आपके रेवेन्यू मैटर्स दोनों पे ही लागू होता है और क्रिमिनल में तो ऑफ कोर्स ये होता ही है। इसमें टोटल 167 सेक्शंस थे जो कि 11 चैप्टर्स में डिस्ट्रीब्यूटेड थे। बट जैसा कि आपको पता है भारतीय साक्ष्य अधिनियम अब आ चुका है which is known as BSA। इस बीएसए में इन टोटल 170 सेक्शंस होंगे इंस्टेड ऑफ 167 सेक्शंस जो कि आपके आईईए में थे। 23 सेक्शंस को मॉडिफाई किया गया है, 5 सेक्शंस को रिपील किया गया है, एक नए सेक्शन को यहां पर ऐड भी किया गया है। इस पूरे के पूरे अमेंडमेंट का मेजर एम क्या है? जैसे कि आपको पता है अब ज्यादातर हमारे जो कॉन्वर्जेशंस और ट्रांजैक्शंस होते हैं ये सभी किसके थ्रू हो रहे होते हैं? सर ये सभी हो रहे होते हैं किसके थ्रू होते हैं? सर ये सभी होते हैं through, through electronic means. And चूँकि इलेक्ट्रॉनिक मींस से हो रहे हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है यहाँ पर इतनी ज्यादा इंक्लूड हो रही है, इसीलिए टेक्नोलॉजिकल और हमारे जो इलेक्ट्रॉनिक एडवांसमेंट्स हैं उन सभी को और सोसाइटल चेंजेस को यहाँ पर इंक्लूड करने के लिए इस कानून में अमेंडमेंट लाया गया है, जहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंटली डॉक्यूमेंट्स वर्ड जो है, डॉक्यूमेंट्स, इस वर्ड में electronic, voice mail messages, digital services, इन सभी को इंक्लूड किया गया है। एविडेंसेस की परिभाषा के अंतर्गत भी इलेक्ट्रॉनिकली गिवन एविडेंसेस को एडमिसिबल कंसिडर अब किया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा अभी तक जब भी कभी कन्फेशन दिया जाता था तो उसमें अलग-अलग चीजें कही गई थी कि अगर आपको, आ, जो है इन्फ्लुएंस किया जाता है, फोर्स किया जाता है, बट अब उसकी जगह कोअर्जन वर्ड भी ऐड किया गया है। कोअर्जन इज जहाँ आपको डराया धमकाया जा रहा है कि अगर आपने यहाँ पर कन्फेशन नहीं दिया तो फिर सर एंड मैम आपको जो है मारा जाएगा, पीटा जाएगा, आपके घर वालों को उठा लिया जाएगा। इस प्रकार से अगर यहाँ पर कहा जा रहा है तो वो भी इसके अंतर्गत इंक्लूडेड अब होगा।
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं आगे जी। सेक्शन नंबर 57 जो कि प्राइमरी एविडेंस से डील करता है, इसमें कुछ न्यू एक्सप्लेनेशंस डाले गए हैं, जिसमें अगेन क्या किया गया होगा sir, electronic digital record, video recording, electronic digital record, electronic और डिजिटल रिकॉर्ड, इन सभी चीजों को इंक्लूड किया गया है। देन यहां पर सेकेंडरी एविडेंस में भी oral and written admissions as well as admissions from individuals skilled in examining the complex and voluminous documents that cannot be easily reviewed. Additionally, now the provisions allowed match ma- making hash values of original records as proof of evidence. तो यहां पर जितने भी आपके अलग-अलग स्टोरेजेस हैं उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। Then section number 61, again electronic things. तो आप अगर मोर और लेस देखोगे तो पूरी की पूरी चीजों में ज्यादातर जो इंक्लूजन हुआ है वो किस चीज का हुआ है सर एंड मैम, वो हुआ है यहां पर आ, खास तौर पे केवल और केवल इलेक्ट्रॉनिक मींस का। ठीक है, तो यहां पर मैंने आपको इन सारे के सारे कानूनों से अवगत कराने की कोशिश करी है। However, when we will be taking the classes, uh, जिन बच्चों ने यहाँ पर हमारे साथ सब्सक्रिप्शन ले रखा है और अगर आपने नहीं लिया तो अभी जाइए, क्योंकि अभी आपके लिए बहुत बड़ा बढ़िया ऑफर है जहां आप 7 डे फ्री ट्रायल, यस, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, तो आप जो है फ्री ट्रायल इस समय यहां पर कर सकते हैं। ये जो फ्री ट्रायल है ये आपको 7 डे का अनलिमिटेड एक्सेस देगा CLAT सब्सक्रिप्शन पे। तो जाएं और इसमें आपको एक कोड की आवश्यकता पड़ेगी, activation code, that is bar live. Bar live code जैसे यूज करोगे आपको 7 डे का एक्सेस फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। इसके अलावा yes, this is something I had been telling you, if in case you are preparing for CLAT and other law entrance examinations of 5 year, this is the test series जो Unacademy ने आपके लिए बनाई है। This is one of the best test series available in the market which has CLAT, AILET, MHSET, CUET, इन सभी के 50 फुल लेंथ मॉक टेस्ट, 50, जी हाँ, और ये सभी कैलेंडर वाइज होंगे, यानी कि अलग-अलग डेट्स पे यहां पर होने वाले हैं, जिसको आप यूटिलाइज कर सकते हो by using the code bar live, bar live, तो आपको और भी ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिलेगा। If in case you are preparing for CLAT, yes, this is the batch, law prospect batch, और इसके साथ और भी बैचेस हैं, संकल्प बैच वगैरह, जो कि आप ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि लीगल लैडर बैच, संकल्प 2.0, ये सब आप, अ, जो है ज्वाइन कर सकते हैं। There's one very good thing for you guys and girls, that is CLAT 2025 Assure program, which says कि अगर आप Unacademy के साथ कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हो एंड 2025 में आप अपना एग्जामिनेशन देते हो एंड खुदा ना खास्ता आपका एग्जाम नहीं निकलता है, देन अगले एक साल के लिए पूरा का पूरा subscription which cost near about 70-80,000 Unacademy आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देगा। जी हाँ, बट फॉर दैट आपने कम से कम 300 आवर्स की क्लासेस कर ली हो, होनी चाहिए और साथ ही साथ 10 लाइव टेस्ट जो है वो आपके द्वारा दिए जाने चाहिए। 10 लाइव टेस्ट और 300 घंटे की क्लासेस। इसके अलावा if in case you are preparing for 3 year LLB examinations, अभी जो है आपको यहाँ पर हैवी डिस्काउंट देखने को मिल रहा है, उसमें भी जल्दी जाइए, इससे पहले प्राइस हाइक हो जाए। बार लाइव कोड की मदद से अपने आप को आप अलग-अलग टाइम पीरियड के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। साथ ही साथ yes, this is basically an offer जहां पर जस्टिस लीग बैच जो कि M H set, C U E T, N L set, 3 year LLB के लिए आपका कोर्स है, जो कि अभी इस वक्त आपको मात्र 10,000 रुपीज में मिल रहा है। जल्दी से जाओ, कोड यूज करो, that is bar live, and get yourself the maximum discount. इसमें आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, बट साथ ही साथ मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा that it will be one comprehensive batch which you are required to, uh, give or rather take for your preparation. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. I thank you all for coming in and joining in, and I wish you all the very best. Keep studying, keep drilling. Jai Hind, Jai Bharat.